Good morning guys, this is Manjit and welcome back to my another video So guys, आज की वीडियो काफी expensive होने वाली है और इसका reason ही है कि इस वीडियो में आप लोग को जो जो dog speed देखने को मिलेंगी वो सभी normal price से काफी expensive होती है वैसे आप लोग को बता दूँ कि आज की वीडियो में जिन dog speed के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो है Cyber Nesky, Akita, Chow Chow and French Mastiff तो आप लोग तो चानते ही हैं कि चारो dog speed थोड़ी rare and काफी expensive होती हैं तो अब इन चारो में से जो आपकी favorite dog speed है आप लोग उसे purchase कर सकते हो तो अगर आप लोग इनके बारे में complete information लेना चाहते हो I mean क्या इनकी location है और क्या इनकी pricing होने वाली है तो भाई वीडियो के साथ end तक बने रहें क्योंकि मैं आप लोग को हर एक dogs की complete information दूँगा और guys interesting बात तो यह है कि Cyber Husky में आप लोग को तीन अलग-अलग options मिल जाएंगे I mean इनकी quality और इनकी price को लेकर तो friends फिलाल जो आप लोग Cyber Husky देख रहें यह blue eyes में है और काफी अच्छी quality में है और price में उन्हें काफी reasonable सा रखा है तो गर इनकी age के बारे में बात करें तो यह puppies 50 days के हो चुके हैं और उने जो उनके price के demand की है वो male की के 25,000 piece 25,000 रुपे और female की के 23,000 रुपे और इसी बीड में आप लोग के पास जो second option है वो है यह Husky पपी जिया guys यह जो Husky है यह pure white color में है और बहुत अच्छी quality में है और वहीं अगर इसके coat के बारे में बात करें तो भाई यह woolly coat में है तो pure white Husky आप लोग को काफी कम देखने को मिलता तो यह आप लोग के लिए काफी अच्छा मोगा एक white color के Husky को purchase करने का बाखी fully coat में आप लोग के पास और options भी available है I mean इनके coat color को लेकर जिसमें copper and grey color भी available है तो यह जो puppies हैं यह 35 days के हो चुके हैं और इनकी deforming भी उन्हें ने कर दिया है तो उन्हें जो इनके price के demand किये हैं वो male की के 27,000 पीस 27,000 रुपे और फिमेल की के 25,000 पीस यानी 25,000 रुपे और गईस यह जो आप लोग सहीब है इसकी देख रहे हैं यह एक normalize में male puppy है और यह 38 days का हो चुका है तो उन्हें जो इसके price के demand किये हैं वो के 21,000 पीस यानी 21,000 रुपे तो फिस अब बात करते हैं बाकी के dog speed के बारे में तो सबसे बेले बात करते हैं चाओ चाओ के बारे में तो यह देखेगा इसी हैं वो puppy's जो की बहुत ही beautiful है और चाओ चाओ दिखने में भी काफी गोलू-मोलू से लगते हैं वैसे इनकी neck पर इतने सारे बाल होते हैं कि जिसकी वैसे कई पर यह दूर से देखने पर शेयर के जैसे दिखते हैं तो आप मेंसे जो लोग इन चाओ चाओ पपीस को purchase करना चाते हैं तो आप लोग को बता दूँ कि यह जो puppy's हैं यह 50 days के हो चुके हैं और उनने इनकी first vaccination भी complete करा रहा किया है तो उनने जो इनके price के डिमांड किया है वो मेल की किया 40,000 पीस 40,000 रुपे एंड फी मेल की किया 35,000 पीस यानी 35,000 रुपे तो चलिए गाइस नेक्स डोग पीड के बारे में बात करते हैं जो है अकीता जो कि काफी rare डोग पीड है वैसे दोस्तों आप लोग को बता दूँ कि अकीता दो टाइपस के होते हैं I mean एक होते हैं American अकीता और second होते हैं Japanese अकीता बागी इसके बारे में मुझे यह नहीं पत जो अकीता बापीस हैं यह भी 50 डेस के हो चुके हैं और ओनर ने इनकी भी फर्स्ट वेक्शनेशन कम्प्लीट करा दिया है तो उन्हें जो इनके प्राइस के डिमांड किया है वो मेल की केफ 50,000 पीस पतास जा रुपे एंड फीमेल की केफ 45,000 पीस यानी 45,000 रुपे तो फ शेटा चार्ज पर यह फिर आप लो चाकर भी इननने पर्चेस कर सकते हो तो फेस अब बात कते हैं फ्रेंच मश्टिफ के बारे में जिसके नाम में मश्टिफ है तो आप लोगों को पता लग गया हुगा कि ये काफी भारी भरकम डोग भीड है तो फरेंच फ्रेंच से आप लोग को इनकी quality का अंदाजा लग गया होगा बाकि जितनी वीडियोगs बीड़ है इनसे भी के mother father उन्हें आप लोग को personally send कर देंगे तो आप लोग कभी भी इने call या messages कर सकते हो तो friends यह जो french message puppies है यह 38 days के हो चुके है and उन्हें जो इनके price के demand किया है वो male की के 25,000 पी तो मिलता हो पलोग को से करने हो एन इंटरस्टिंग वीडियो में so take care and bye bye